अब मैं आपको यहां पे शो करने वाला हूँ कि MIUI 15 आखिर इतना पास कैसे आ गया और इसका मैंने यहां पे कैसे पता लगा लिया तो यहां पे हमारा MIUI 14, Android 14, Android 13 पे MIUI 14.0.23.9.18, Android 13 पे चल रहे हैं शोमी सीरीज, डेडमी सीरीज, डेडमी नोट सीरीज के लिए चाइना बेटा में और यहां पे MIUI 14.0.23.9.19.DEV वर्जन में Android 14 के लिए चल रहे हैं, शोमी 13, शोमी 13 प्रो के लिए और इस अपडेट का साइज आपको केवल 30 MB के यहां पे प्रीवियस वर्जन से देखने के लिए मिला था और यहां पे यह श्टेवल वर्जन यानि कि यह वाला इंटेरनल बेटा वर्जन चाइना बेटा का 22nd September को रिलीस किया गया था और अब यहां पे दो हफ़तों के लिए China Beta closed है due to China holidays और यहां पे दो हफ़ते के close के बाद यहां पे Xiaomi एक और China Beta को release कर सकती है लेकिन इसके भी बहुत ही कम chances यहां पे बन जाते हैं क्योंकि यहां पे MIUI 15 October के end में launch किया जाने वाला है और जब भी MIUI 15 को launch किया जाता है यानि कि Every Year MIUI App Grid को launch किया जाता है तो उसके दो हफ़ते पहले यहां पे China Beta को close कर दिया जाता है और अभी के लिए दो हफ़तों के लिए और डरी close है तो दो हफ़तों के लिए यह लोग all close कर देंगे क्यों गेंट को मीवाइ 15 भी यहां पर लॉंच करना है तो अब आखिर यहां पर मीवाइ 15 कितना पास है यह मुझे कैसे पता चला यह मैं आपको शोग कर देता हूँ So here you can see that मीवाइ 14 का internal version 23.9.19 हमें यहां पर देखने के लिए मिल जाता है और आप इस वाले screenshot में चेक आउट कर सकते हैं जो Xiaomi Pad 5 सीरीस में से यहां पर लिया गया है जिनके लिए मिवाइ 15 भैडी सून है इनके रिगार्डिंग लॉंग वीडियो क्रियेट कर चुका हूँ तो आप इनका internal version चेक आउट कर सकते हैं और यह internal version और भी Xiaomi devices के लिए available है इसका आप version देख सकते हैं 23.9.24 जो की शो करता है कि मिवाइ 15 अब बहुत ही जल्द है अगर हम यहाँ पे एक एक प्लस करते जाएं यानि कि आप यहाँ पे एजिली खुद भी calculation करके चेक आउट कर सकते हैं कि मिवाइ 15 कौन सी तारिक को लॉंच किया जाएगा यह हमारा 22 सेप्टेंबर को मिवाइ 14 के चाइना बेटा दो इंटर्नल वर्जन लॉंच किया गए थे 23.0 और आपको यहाँ पे मिवाइ 14.0.23 का यह वाला इंटर्नल वर्जन भी देखने के लिए मिल जाता है तो यानि कि आपके एक दिन में दो इंटर्नल वर्जन रिलीस किये जा रहे हैं सबसे पहले यहाँ पे 23.9.18 का रिलीस किया गया जो एंटर्वे 13 पर बेच था और 23.9.19 का रिलीस किया गया जो एंटर्वे 14 पर बेच था तो अब आपको सिंपली क्या करना है अब आपको सिंपली अगले हफ़्ते में जाना है और उनको यहाँ पे फ्लश टू टू करते जाना है तो यह वाला internal version हमारा 22nd September को release किया गया था तो अब आपको simply देखना है कि यहाँ पर इसकी according अगर यहाँ पर 29th को release किया जाता तो यहाँ पर release किया जाता 23.9.20 का and 23.9.21 का China beta version और उसके एक हफ़ते के बाद यानि कि 6th of October को यहाँ पर हमारा release किया जाता 23.9.22 and 23.9.23 लेकिन यहाँ पर दो हफ़ते के लिए close है तो अगर आप यहाँ पर दो हफ़ते और extend यहाँ पर कर देंगे तो आपको यहाँ पर 13th October और यहाँ पर आपको 28th October को MIUI 14 के last internal version देखने के लिए मिल जाएंगे MIUI 14.0.23.9.23 तक और आपको यहाँ पर 27th October को MIUI 15 का launch किया जाएगा जो कि 23.9.24 internal version China beta में release किया जाएगा तो यहाँ पर आप easily check out कर सकते हैं कि यह MIUI 15 का version 23.9.24 में है और यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है कि MIUI 15 आपको October के मिल में ही launch कर दिया जाए क्योंकि यहाँ पर चाइना ने अल्रेडी दो हफ्तों के लिए चाइना beta को close कर दिया है यानि कि 6th of October तक तो आपको almost यहाँ पर आपको 13th October से 20 October के बीच में MIUI 15 का mega launch यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है तो अगर आप MIUI 15 के लिए excited हैं तो comment करें और आपको यह वाली calculation MIUI 15 की release date की कैसी रगी comment करके जुरूबत आना और यह मेरी आपे theory है कि MIUI 15 को October में ही release किया जाएगा 100% confirm आप यहाँ पर इसको कह सकते हैं तो comment now and share now this video with your MIUI friends and don't forget to subscribe my YouTube channel for more information related to MIUI 15 कुछ एंतरelp необходимо inaresal का पुछ शचर वालीैं तो क का बदमा जापको कि नचार शास सर्फरले शचर बाल, को का दो हैं, तो किया और यहाँए हैं, तो count.